हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और आज फिर मैं एक नई recipe शेयर करूँगी आप सभी के साथ। Recipe स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी chicken palak. ये एक गड्डी palak है, किलो से आधा किलो होगी। पहले palak को धो लीजिए और फिर काट लीजिए। ये चिकन है आधा किलो, ये दही है, ये दो प्याज है, छोटी साइज़ की दो प्याज ली हूँ मैं, इसे मैं बारीक काट ली हूँ, ज़्यादा बारीक नहीं है। ये हरी धनिया है, आधा बाउल हरी धनिया ली हूँ। तीन टमाटर है, चिली फ्लेक्स है हाफ टेबल स्पून, धनिया पाउडर है वन टेबल स्पून, फुल भर के ली हूँ धनिया पाउडर। ज़ीरा पाउडर है एक टेबल स्पून, ज़्यादा भरी नहीं हूँ चम्मच को। गरम मसाला है एक टेबल स्पून, वो भी ज़्यादा भरकर नहीं ली हूँ। और एक टेबल स्पून है लाल मिर्च पाउडर। और ये हरी मिर्चें हैं दस से बारह, एक इंच है अदरक का टुकड़ा और आठ से दस है लहसुन की कली। दो ग्लास में पानी डालूंगी इसमें। पानी गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड करेंगे हम palak. जैसे हम पनीर palak बनाते हैं उसी तरीके से इसे भी बनाना है। थोड़ा सा बॉईल करके लूँगी और फिर इसे मैं पीस लूँगी मिक्सी के जार में। और ये धनिया की पत्ती थोड़ी मैं डाल रही हूँ और थोड़ी सी मैं चिकन में डाल दूँगी। धनिया की पत्ती ज़रूर ऐड करिए, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और एक टेबलस्पून नमक डाली हूँ मैं palak में। एक चम्मच तेल डालकर उसमें हम डालेंगे प्याज। हमें इसे ब्राउन नहीं करना है और ना ही ज़्यादा पकाना है। प्याज डालकर तुरंत डाल दीजिए इसमें चिकन। चिकन मीडियम पीसों में काट ली हूँ मैं। पहले इसे हम मिला लेंगे और फिर ऐड करेंगे इसमें हम मसाले। इसमें मैं साबुत मसाले नहीं डाल रही हूँ, खड़े मसाले नहीं यूज़ कर रही हूँ। ये डालूँगी मैं धनिया की पत्ती, और इधर हमारा palak भी कुक हो रहा है। ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, इसे पाँच से सात मिनट ही मैं पकाऊंगी और नीचे उतार दूंगी। Palak ठंडा हो जाएगा तब हम इसे पीसेंगे। और इधर हमने रखे हैं चिकन। अब इसमें मैं डालूंगी टमाटर। टमाटर मैं तीन ली हूँ। छोटे साइज़ के टमाटर है, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। अगर बड़े टमाटर है तो दो डाल दीजिए, क्योंकि हम इसमें दही भी ऐड करने वाले हैं। ये तीन टमाटर डाली हूँ मैं। इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। फिर इसमें पाउडर वाले मसाले ऐड करेंगे। अब इसे मिलाकर हम मीडियम फ्लेम पे रख देंगे। और ये बाउल में दूध ले रही हूँ मैं। हमें दूध की ज़रूरत है palak में डालने के लिए। और एक बाउल ली हूँ मैं दूध, पाव लीटर जितना दूध है। और ये डाल रही हूँ मैं पाउडर वाले मसाले। इसमें मैं हल्दी पाउडर नहीं डाली हूँ, अब ऐड करूँगी। ये डाल रही हूँ मैं हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। और इसे हम अच्छे से मिलाकर ढक्कन ढक कर रखेंगे पकने के लिए। नमक भी ऐड कर दूँगी मैं थोड़ा इसमें। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च हम पीसेंगे। तीनों को साथ में मिलाकर पीस ले रही हूँ मैं। नमक डाल रही हूँ मैं हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिए। और इस पर अब मैं प्लेट ढक दूँगी और तीन से चार मिनट बाद हम चेक करेंगे इसे एक बार। फिर ऐड करेंगे इसमें हम अदरक लहसुन का paste half tablespoon. Medium flame पे रखूँगी इसे मैं पकने के लिए। और palak भी हमारी पक चुकी है, मैं इसे नीचे उतार देती हूँ ताकि हमारी palak ठंडी हो जाए और हम इसे पीस लें। चिकन में हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आधा चम्मच से कम डाली हूँ मैं, हाफ टेबल स्पून से भी कम है, वन फोर टेबल स्पून जितना है। हमने पीसने में भी अदरक लहसुन लिया है तो इसलिए हम थोड़ा कम ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और हमारा palak भी ठंडा हो चुका है। इसे मैं फ़ैन के आगे रख दी थी ठंडा होने के लिए। पानी निथार कर डाल रही हूँ मैं, इसमें हमें पानी नहीं ऐड करना है। Palak पीसते समय आप palak को निथार कर लीजिए। फिर एक बार मैं इसे हिला लेती हूँ।
अदरक लहसुन डालकर अब हम एक बार चेक कर रहे हैं टमाटर हमारा गला है या नहीं। और टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो गया है, इसमें हम दही ऐड करेंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने के बाद ही हम इसमें दही ऐड करेंगे, उससे पहले नहीं डालना है हमें दही। और एक बार मिलाकर फिर ढक्कन ढक दूंगी मैं इसे, ताकि हमारे दही का भी पानी हो जाए और हमारे टमाटर का भी, उसमें चिकन भी अच्छे से पक जाएगा हमारा। वापस मैं ढक्कन ढक दूंगी इस पर। और ये हमारी palak मैं पीस ली हूँ। ये चम्मच से डाल रही हूँ मैं दो चम्मच तेल, बड़े चम्मच से डाली हूँ मैं दो चम्मच तेल। इसमें डालेंगे हम पिसी हुई हरी मिर्च, अदरक लहसुन और इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा पकाएंगे। फिर ऐड करेंगे इसमें हम palak. और डाल रही हूँ मैं इसमें palak. मिर्च और अदरक लहसुन को ज़्यादा ब्राउन नहीं करिएगा, बस एक मिनट पकाकर इसमें ऐड करिए palak पिसी हुई। इसे मैं हाई फ्लेम पे पका रही हूँ palak को। दो मिनट तक के हम कंटिन्यू इसे पकाएंगे। और हमारा साइड में चिकन भी पक रहा है। चम्मच को चलाते रहिएगा। हम इसमें अब दूध ऐड करेंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम है तो फ्रेश क्रीम ऐड करिए दूध के जगह पे, फ्रेश क्रीम से भी फ्लेवर अच्छा आता है। मैं दूध ऐड कर रही हूँ और यहाँ पर मैं दूध ऐड करी हूँ क्योंकि क्रीम हर किसी के पास नहीं होती है, दूध सभी के पास होता है। तो दूध डालिए, दूध से भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। दूध डालकर हम डालेंगे इसमें दो मिनट बाद ऐड करेंगे इसमें हम चिकन। लेकिन दूध डालकर दो मिनट ज़रूर पकाइए और फिर ऐड करिए चिकन। इसमें हम पानी नहीं ऐड करने वाले, दूध ही ऐड किए हैं पानी के जगह पे। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे पकने के लिए चार मिनट। हमारा चिकन पहले ही कुक हो गया है और palak भी चार मिनट में हमारी रेडी हो जाएगी chicken palak की recipe. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। इंशाल्लाह मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। और ये हमारा palak चिकन पक रहा है।
और ये मैं चार मिनट पकाई हूँ और इसे नीचे ले रही हूँ। और इसे मैं अब डिश आउट कर रही हूँ। इसे आप पराठे के साथ में खाइए, चावल के साथ में मुझे ज़्यादा टेस्ट पसंद है इसका। आप भी इस recipe को ट्राई करिए और कमेंट करके मुझे बताइए आपको कैसी लगी मेरी ये chicken palak की recipe. इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी आप सभी से एक नई recipe के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.